हाँ जी, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग Himachal Pradesh के वीकली current affairs के साथ में। Hi everyone, my name is Kritika, this is O2 IAS Academy और आज हम आगे बढ़ रहे हैं Himachal Pradesh के current affairs के साथ में। अभी यहाँ पर हम लोग एक ही जगह पर, क्योंकि हिमाचल के current affairs हर जगह नहीं मिलते, तो प्री और मेंस पर्सपेक्टिव से दोनों से कवर करते हैं और जिस भी तरीके से HPPSC question put up करता है उसको भी देखते हैं। तो हिमाचल का कोई भी आप एग्जाम देने वाले हो, ये आपको उसमें हेल्प करेंगे। आज हम third week of August, that is fifteen to twenty first August के current affairs देखेंगे। इस में ज़्यादा हम नेचुरल डिजास्टर की बात करने वाले हैं, सिंस हिमाचल में बहुत सारे लैंडस्लाइड देखे, क्लाउड बर्स्ट हमने लोग ने देखे, ठीक है जी। तो इन लेक्चर्स के पीडीएफ आपको कहाँ मिलते हैं? वो मिलते हैं हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया होगा, वहाँ से जब भी आप डाउनलोड करेंगे तो स्टडी मटेरियल नाम के सेक्शन में वीकली current affairs नाम का फोल्डर है, वहाँ से आप पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हैं। सिंस आपका एग्जाम आ रहा है तो आप सेल्फ एनालिसिस के लिए और चीज़ें भी वहाँ पर चेक कर सकते हैं, जैसे टेस्ट सीरीज़ हैं, then आपकी डेली current affairs हैं, तो आपको भी पता चल जाएगा कि आपकी प्रिपरेशन किस तरीके से चल रही है और ये जो टेस्ट्स हैं ये भी आप अपने लिए देख सकते हैं एक बार, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम कुछ प्रीलिम फैक्ट्स देखेंगे, then we talk about the mains, दो तीन स्टडीज़ हैं आपकी, इनको देखें। सबसे पहले न्यूज़ की बात करते हैं। पहली न्यूज़ है कि एक 800 मीटर का लंबा रेलवे ब्रिज था चक्की रिवर के ऊपर, जो कि कोलैप्स कर गया। अब देखो, इमोशनल तो आप इसके बारे में हो सकते हो एंड एवरीथिंग, लेकिन एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है? एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि ये ब्रिज कहाँ पर था। सो ये आपका हिमाचल और पंजाब के बॉर्डर पे था। दूसरी बात, कौन सी रिवर पे था? तो ये रिवर है आपकी चक्की रिवर। चक्की रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? चक्की रिवर ब्यास की ट्रिब्यूटरी है। एरिया कौन सा है? कांगड़ा का एरिया है और ये आपका पोंग डैम सेंचुरी है। तो इस तरीके से अब यहाँ से आपको पता है कि ये वाला एरिया होगा, सिंस हम लोग देख सकते हैं ये आपका कांगड़ा आ गया और ये ब्यास जो है यहाँ से फ्लो करती हुई जा रही है और पोंग डैम, पोंग डैम भी यहाँ पर है, तो पोंग डैम सेंचुरी आपको फिर आइडिया हो जाएगा कि क्या इसकी यहाँ पर लोकेशन है। Then again important ये किस लिए है, इसी के लिए इसकी मेन जो चक्की किसकी ट्रिब्यूटरी है, इसी के लिए। मेन से अगर हम इसको देखें, इसके रीजंस क्या रहे होंगे? रीजंस मेनली इसमें इलीगल माइनिंग के ऊपर दिया गया है कि आपका ये वाला जो एरिया है that is very much prone to illegal mining. इसी की तरह हमारी नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो भी कुछ इसी की तरह है, जो कि बात करती है कि पालमपुर में एक और ब्रिज था जिसका जिस जो मांद खड्ड के ऊपर था, वो भी कोलैप्स कर गया।
और वैसे भी ये इस साल सिंस बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं, मैं लास्ट टाइम भी लैंडस्लाइड्स आप लोग को इतने पढ़ाए थे, तो इस साल जो अभी के स्टैट्स हैं वो कहते हैं कि पूरे इंडिया में सात प्रतिशत ज़्यादा बारिश हुई है, लेकिन हिमाचल में ज़्यादा ही कह सकते हैं सिंस हिमालयाज़ हैं, यहाँ पर ज़्यादा बड़े क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स बनते हैं, तो यहाँ पर ज़्यादा हुई है। उसी के बीच में बहुत सारे उसके कॉन्सिक्वेंसीज देखने को मिले, लैंडस्लाइड हो गए, मडस्लाइड हो गए, देन क्लाउड बर्स्ट देखे हमने। अभी उसका जो हम कह सकते हैं जान माल का खतरा है वो ज़्यादा हो रहा है। वैसे ही जैसे मांद खड है, न्यूगल रिवर, तीन इसमें मेंशन किए गए हैं, और हालेहर खड। प्रोनाउंसिएशन मेरी गलत हो सकती है, लेकिन आप लोगों ने फीलिंग पे जाना है कि ये तीन यहाँ पर रिवर्स हैं, किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। तो अगेन ये आपकी ब्यास की ही ट्रिब्यूटरीज हैं, ये हम लोग इसी एरिया की बात करें। अब इस एरिया कैसे बात कर रहे हैं, जो आपका जोन टू है, ये वाला जोन, इसके बीच वाला जोन, हिमाचल में सबसे ज़्यादा बारिश यहाँ पर होती है, सबसे ज़्यादा फर्टाइल लैंड यहाँ की होती है। इसको हम, ये आप बताएंगे एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स के हिसाब से हम लोग इसको कौन सा जोन मानते हैं, क्या कहते हैं, नाम क्या है इसका। धर्मशाला में सबसे ज़्यादा बारिश होती है हिमाचल में, तो वो भी इसी एरिया के अंडर आता है। अब इसी को अगर हमें मेन से कनेक्ट करना है तो मेंस का टॉपिक क्या बनता है, एक उसके रिगार्डिंग भी न्यूज़ थी। तो देखो ये जो स्टडी है ये कोई नई नहीं है, पुरानी स्टडी है। इसमें हम लोग बात कर रहे हैं Himachal Pradesh कितना प्रोन है नेचुरल डिजास्टर्स के लिए, नेचुरल भी मैनमेड भी, सारी डिजास्टर्स की हम लोग बात कर रहे हैं। तो मैंने तो ये स्टडी बहुत पहले देखी थी, 2018-19 की पुरानी है। अभी इसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया, ऐसा क्यों है? क्योंकि लास्ट टाइम भी मैंने बताया था कि करीब डेढ़ सौ दो सौ के आसपास में लोगों की डेथ हुई है just because of landslide in Himachal in this August, आपका अगस्त वाला महीना स्पेशली इसमें। तो इसकी वजह से ये आपकी स्टडी हाईलाइट में। स्टडी क्या कहती है? स्टडी कहती है कि टोटल नंबर ऑफ डिजास्टर्स 33 हैं, जिसमें से 25 Himachal Pradesh में हो सकते हैं। हिमाचल 25 को यहाँ पर प्रोन है। रीजंस इसके हम लोग डिफरेंट डिफरेंट देख सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये नेचुरल डिजास्टर्स दिखाऊंगी। तो ये आ गई आपकी hydrometeorological, that is flash floods, cloud burst, forest fire, drought, hailstorm, lightning, avalanche. और ये आपने सारे सुने हैं, ऐसा नहीं है कि आ, कोई काल्पनिक है ये। एवलांच हम लोग सुनते हैं, लाहौल एंड स्पीति में इतने सारे होते हैं। हेल स्टॉर्म्स के लिए हम लोग एंटी हेल गन्स मंगवा रहे हैं। देन फॉरेस्ट फायर अभी थोड़े दिन पहले कसौली में लगी थी। क्लाउड बर्स्ट तो अगस्त में बहुत सारे हुए हैं। Then we talk about flash flood. वैसे जियोलॉजिकल अगर हम देखें तो अर्थक्वेक हो गए, लैंडस्लाइड्स, सॉइल इरोजन।
अर्थक्वेक्स कैसे, हिमाचल क्या है, हिमालयाज में आता है, और हिमालयाज की फॉर्मेशन कैसे हुई, एक प्लेट यहाँ से गई, दोनों कॉन्टिनेंटल प्लेट्स जो है इस तरीके से मिली और यहाँ पे टकराई। हेंस ये बहुत ज़्यादा सिस्मिक जोन्स हैं, highly active seismic zone four और जोन फाइव में Himachal Pradesh आता है। फिर आगे लैंडस्लाइड्स। लैंडस्लाइड्स मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था, सिंस बारिश ज़्यादा हो रही है तो जैसे ये आपका पहाड़ है, पानी की मूवमेंट से ये बेसिकली होते हैं, तो ये यहाँ से पानी अंदर गया, पानी ने अपना रास्ता बनाया और यहाँ से वो आउटलेट उसका था। तो ये क्या करेगा, ये सारे लैंड मास को यहाँ पर साथ में लेके चला जाएगा, यानी कि बह जाएगा बेसिकली। तो ये आपके लैंडस्लाइड हो गए। फिर आगे इंडस्ट्रियल हैजार्ड्स। इंडस्ट्रियल हैजार्ड कौन से है, केमिकल इंडस्ट्रियल। सिंस हमारा बहुत बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा फार्मास्यूटिकल हब आपकी बीबीएन बेल्ट को कहा जाता है, तो सोलन, ऊना, ये वाले एरिया में बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं। इनफैक्ट आपने स्वान को सुना होगा, कितने सारे हमारे रिवर्स हैं जिनमें एफ्लुएंट्स देखने को मिलते हैं। इसकी वजह से केमिकल और इंडस्ट्रियल हैजार्ड भी है। Then we talk about man made accidents हो गए, टेररिज्म, स्टैम्पीड, डोमेस्टिक फायर्स, ये छोटी मात्रा में रहते हैं। बायोलॉजिकल है, एपिडेमिक, पेंडेमिक, पेस्ट, ये भी ऑल ओवर इंडिया सारे ही स्टेट्स प्रोन इसके रहते हैं। इसमें एक और एडअप करना है, ये सारे के सारे हो गए, इसमें एक और क्या है जो कि नया है, दैट इज क्लाइमेट चेंज, है ना। क्लाइमेट चेंज की तो इसमें हमने बात ही नहीं की, so that is also one of them जो अभी रिसेंटली, अभी रीसेंट स्टडी क्या कहती है, रीसेंट मैंने लास्ट वीक आपको पढ़ाई थी, वो कहती है कि हिमाचल में अप्रैल टू जून जितने टेम्परेचर्स बढ़े हैं पिछले बहुत सालों से उतने टेम्परेचर्स नहीं देखे गए। इसकी वजह से क्या हुआ, हमारे पास में 800 ग्लेशियर्स हैं, ग्लेशियर मेल्ट हुए तो फिर हमें ग्लेशियर लेक्स देखने को मिले। सिंस टेम्परेचर राइज किए तो फिर जो आपकी नदियां हैं उनमें पानी कम था, पानी कम था तो हाइड्रो पावर हम लोग पीक टाइम जो होता है वो समर का ही होता है जब सबसे ज़्यादा ये पावर जनरेट की जाती है, तो उसमें भी डिक्रीज देखने को मिला। हेंस एक जो क्लाइमेट चेंज है वो भी इसमें ऐड करना है। तो अब आप देख सकते हो कि कितने सारे इस तरीके के डिजास्टर्स हैं, नेचुरल हैजार्ड्स हैं जो हिमाचल जिसके प्रोन है। ये स्टडी में बहुत खूबसूरत तरीके से बात की गई है, ये तो मैंने आपको बताया अभी। इसके अलावा बहुत प्यारे प्यारे मैप बना के, यानी कि इजी अंडरस्टैंडिंग के लिए, जैसे फ्लड डिजास्टर है, कौन सा एरिया प्रोन है, जहाँ जहाँ से नदियाँ जाती हैं, अच्छे से इसको डिस्क्राइब किया गया। देन ये आपका अर्थक्वेक वाला है, जो ये ज़्यादा वाला रेड है ये जोन फाइव है, ये जोन फोर है। तो इस तरीके से सिस्मिक एक्टिव एरियाज हैं। 1904 में आया था ना कांगड़ा में एक बड़ा सा अर्थक्वेक, और उसमें एक आ, मंदिर है जो कि टेढ़ा हो गया था, ये भी आप लोग ने अगर पढ़ा है ऑलरेडी तो आपको पता होगा, ठीक है। और वैसे ही लैंडस्लाइड, कि लैंडस्लाइड कौन से एरिया जो हैं वो हायर चांसेस रखते हैं, सिवियर हैं, then we talk about high, moderate, इस तरीके से। सो, यही है इसके रीजंस मैंने आपको बता दिए। रीजंस मैन मेड भी हैं और जैसे हिमालयाज हैं तो पहला तो नेचुरल रीज़न है, दूसरा आता है सॉइल इरोजन इंटेंस किया जाता है, इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज तो हैं, तो हमने लास्ट टाइम भी देखा कि माइनिंग, इलीगल माइनिंग यहाँ पर की जाती है। सिंस हिमाचल में हमें ज़्यादा साइंटिफिक माइनिंग देखने को मिलती है, जैसे जो साइंटिस्ट हैं वो अच्छे से बताते कि यहाँ यहाँ पर की जा सकती है, अदरवाइज इसके कुछ रिपरकशंस रहेंगे, कॉन्सिक्वेंसीज रहेंगी, फ्रैजाइल टोपोग्राफी है, राइट। ये आपके पढ़ने के लिए हैं, ये सबको यहाँ पर डिस्कस किया गया है, वही जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको कंपेयर किया गया है कि कहाँ पे ज़्यादा वल्नरेबिलिटी है किस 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 नेचुरल हैजार्ड की, राइट। सो ये था आपका मेंस का टॉपिक। अभी हम एक और प्री यहाँ पर फैक्ट देखते हैं, दैट is alliance air ने एक नया एयरक्राफ्ट जिसका नाम है A T R forty two six hundred series का एयरक्राफ्ट कुल्लू से आपका दिल्ली चलाया। अगर आप डिपार्ट करेंगे दिल्ली से छः चालीस पे चलेंगे तो आठ बजे आप कुल्लू जो है पहुंच जाएंगे। सो ये यहाँ पर नई शुरुआत की गई है। सो इस तरीके से ज़्यादा ये पैसेंजर्स कैरी कर सकता है। And again this is more like connectivity यहाँ पर बनाने के लिए। नेक्स्ट न्यूज़ आती है हमारी, कुल्लू के सीएमओ को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने कुल्लू के सीएमओ जिनका नाम है डॉक्टर सुशील चंद्र शर्मा, उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया। इन्होंने अपना पूरा जीवन डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के हेल्थ केयर को इम्प्रूव करने के लिए समर्पित कर दिया। उसी को कमेमोरेट करने के लिए इनको ये अवार्ड यहाँ पर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया गया और इससे पहले भी उनको कायाकल्प अवार्ड सेवनटीन एटीन का दिया गया है। और भी बहुत सारे जैसे सिल्वर मेडल उनको नेशनल लेवल पे टीबी फ्री कैंपेन के लिए मिला है एंड हेंस उनको भी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट आ गया हमारा कि दो नए हाई कोर्ट के जजेस को यहाँ पर अपॉइंट किया गया। अब ये न्यूज़ आपने पढ़ी थी लास्ट टू लास्ट मंथ में, जब भी मैंने बताया था कि हाई कोर्ट के जजेस का जो स्ट्रेंथ है उसको Himachal Pradesh में बढ़ा दिया गया है। पहले अभी भी गूगल जो है अभी भी गलत शो करता है, अभी भी ग्यारह शो करता है, वेर एज इसको बढ़ाकर थर्टीन यहाँ पर कर दिया गया है। अभी जो किए गए उनका नाम है सुशील कुकरेजा और वीरेंद्र सिंह। और चीफ जस्टिस कौन है हिमाचल के, तो उनका नाम है अमजद सैयद, राइट। क्वालिफिकेशन क्या रहती है अगर आप हाई कोर्ट के जज बनना चाहते हो तो ये आपकी पॉलिटी है। You must be the citizen of India and you should have at least ten years practice as a जज, या फिर आपने दस साल एज अ लॉयर यहाँ प्रैक्टिस किया हो। यहाँ पर रिटायरमेंट एज जो है आपकी 62 है। रिमूवल प्रोसेस क्या है, that is impeachment by president. And then we talk about they can they can not practice in any court after their retirement. So our last news is Lok Adalat ने टोटल 24,000 केसेस को यहाँ पर सेटल किया, सॉल्व किया। लोक अदालत क्या है? तो लोक अदालत है आपकी पीपल्स कोर्ट, जिसको गांधी जी कहा करते थे, है ना। गांधी जी क्या कहते थे? गांधी जी कहते थे कि वो बड़ी यूटोपियन आइडिया रखते थे कि हाँ हम लोग एक विलेज में लोग रहेंगे तो खुद ही वहाँ पर प्रोड्यूस करेंगे, खुद को ही जज करेंगे, खुद को ही रूल करेंगे, and hence the utopian society जो है बनकर आए। तो लोक अदालत हम कह सकते हैं कि एंशिएंट टाइम से आगे बढ़ के मॉडर्न टाइम्स तक ये जुडिशरी सिस्टम है जो इस तरीके से काम किया है। अब इसमें क्या है कि प्री लिटिगेशन या फिर आपके कोर्ट में जाने से पहले ही कोई भी किसी भी तरीके का डिस्प्यूट है उसको सॉल्व किया जाता है। यहाँ पर Himachal Pradesh को नेशनल अवार्ड भी दिया गया, नेशनल लोक अदालत भी यहाँ पर देखने को हमें मिली under the patronage of chief justice of Himachal Pradesh, जिनका नाम है अमजद सैयद। तो सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस जैसा मैंने आपको बताया ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम है, यानी कि किसी भी जो कॉमन लोग हैं वो कोर्ट तक जाने से पहले अगर यहाँ पर डिस्प्यूट को अपने रिजॉल्व कर सकते हैं, so it becomes very important tool. इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया 1987 के लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ एक्ट के अंतर्गत। इसमें अगेन आपके बहुत बहुत सारे लोग जो हैं बैठते हैं, state level authority, high court authority, then we talk about district level authority, अलग अलग इसमें लेवल्स और कॉम्पोजिशंस बने हुए हैं। जूरिस्डिक्शन अगेन क्या है? जो भी आपकी पार्टीज़ के बीच में डिस्प्यूट है उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करवाना है, सेटलमेंट करवानी है, कोई भी केस जो कोर्ट के किसी भी कोर्ट के सामने पेंडिंग पड़ा है, या फिर any matter which falls within the jurisdiction of any court and is not brought before such court, यानी कि प्री लिटिगेशन। ये अपनी पावर्स लेता है from the civil court under the code of civil procedure 1908। So इस तरीके से Himachal Pradesh ने इसमें बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया। So that is it for today. I hope आपको ये वीडियो हेल्प करेगा। All the very best and do subscribe to our channel.